हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gopal study studio में। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ball screw के डबल नट में यहाँ पे थोड़ी प्ले जनरेट हो रही है। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप ball screw का जो Backlash है उसको एडजस्ट कर सकते हैं, उसको मिनिमाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज जो प्रॉब्लम आ रही थी मशीन में मशीन में ये प्रॉब्लम आ रहा था कि ये जो एक्स एक्सिस के कोऑर्डिनेट हैं वो वेरिएशन कर रहे थे। मतलब कि आ, कभी वो पॉइंट वन एक साइड जा रहे थे, कभी पॉइंट वन एक साइड दूसरी साइड जा रहे थे, तो करेक्शन का भी कोई इंपैक्ट नहीं हो रहा था। जब ball screw का Backlash चेक किया गया, जैसे कि मेथड मैंने आपको पहले भी video में बताया हुआ है, तो उस मेथड से चेक किया तो वहां पे जो Backlash मिला था हमें इस ball screw के अंदर, तो वो मिला था पॉइंट टू का। तो पॉइंट टू का Backlash जब मिला था तो हमने बेयरिंग एंड पे चेक किया था प्ले, तो वहां पे नहीं था प्ले। जब हमने ball screw यहाँ पे जब बॉल नट निकाला ball screw का, तो वहां पे हमें प्ले ऑब्जर्व हुई। तो देखिए, उसी के लिए हमने फिर ये जो डबल नट ball screw आप देख सकते हैं, वहां पे दोनों एंड उसके थोड़े बहुत हिल रहे थे, पॉइंट वन पॉइंट टू का जो प्ले जनरेट हो रहा था दोनों दोनों नट के बीच में हो रहा था। तो देख सकते हैं आप, मैंने जो बॉल नट को खोल लिया है बीच से, ये ball screw है, इसमें डबल नट का डबल नट लगा हुआ है। डबल नट में नॉर्मली जो बीच में आपको एक स्पेसर लगा रहता है दोनों नट के बीच में, और कुछ पिंस होती हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये पिंस होती हैं जो कि स्पेसर को लोकेट करने के लिए होती हैं। तो अभी मैंने दो हिस्सों में अभी इसको बांट लिया है जो ball screw है। तो ball screw का बॉल नट देख सकते हैं, दो हिस्सों में करने के बाद मैं उसको अभी क्लीन कर रहा हूँ, क्योंकि काफी ज्यादा अंदर से डस्ट निकल रही है, क्योंकि यहाँ पे इसकी जो वाइपर सील है वो थोड़ी खराब हो गई है, उस वजह से हल्का फुल्का जो भी इसमें चिप्स जा रहा था उसको हम पहले साफ कर रहे हैं। यहाँ पे थोड़ा बहुत हम लुब्रिकेशन ऑयल का यूज कर रहे हैं। लुब्रिकेशन ऑयल डालने के बाद जो भी गंदगी होती है वो ऑयल के साथ आसानी से बाहर आ जाती है। तो उसके लिए हम देखिए लुब्रिकेशन ऑयल डाल रहे हैं, उसके बाद नट को लुब्रिकेशन ऑयल वाली सरफेस से यहाँ पे रोटेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए जो गंदगी आपको दिख रही होगी एक राइट हैंड साइड में जब हमने रोटेट किया था, तो उसको हम धीरे धीरे इस तरीके के कपड़े से या कॉटन की मदद से हम उसको साफ कर लेंगे। तो जो भी गंदगी होगी, जो भी फाइन पार्टिकल्स अंदर होंगे, वो हमारे साफ होते रहेंगे। साफ करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, हमें स्पेसर को पहले हम चेक करेंगे कि स्पेसर हमारा जो है वो कहीं वेयर एंड टीयर तो नहीं हुआ है, तो वो भी हम वेरीफाई करेंगे। दोस्तों ball screw की क्लीनिंग हमने कर ली है। क्लीनिंग करने के बाद हम अब स्पेसर को देखेंगे। तो स्पेसर यहाँ पे देख सकते हैं, एक में कीवे स्लॉट कटा रहता है जिसमें हमारा कीवे फिट होगा। तो यहाँ पे आप वियर एंड टीयर देख सकते हैं, सरफेस में डिटोरेशन हुआ हुआ है। तो नॉर्मली ये ग्राइंडेड सरफेस रहती है, तो यहाँ पे डिटोरेशन आप देख सकते हैं। ये डिटोरेशन के कारण जो आ, साइज भी आ रहा है इसका वो अनइवन आ रहा है। नॉर्मली अगर ये एट एम एम का सपोज इसका थिकनेस है तो ये हर जगह पर लगभग एट एम एम होना चाहिए, क्योंकि ये ग्राइंडेड पार्ट रहता है। बट मैंने जब चेक किया था तो ये पॉइंट वन का वेरिएशन इसमें भी आ रहा था।
तो यहाँ पे देख सकते हैं आ, हमने थोड़ा सा ऑयल स्टोन से उसको क्लीन करने के बाद, वैसे तो अभी हमारे पास नया बनाने का टाइम था नहीं तो अभी हमने ऑयल स्टोन से उसको थोड़ा सा उसके हाई पॉइंट निकाल के क्लीन करके अभी हम लगाने वाले हैं। लेकिन अगर आपके पास इसको बैकलेस एडजस्टमेंट का टाइम है तो आप इस स्पेसर को अकॉर्डिंगली कितना आपका जो ball screw में Backlash आ रहा है, जैसे सपोज़ यहाँ पे पॉइंट टू Backlash आ रहा था तो आप स्पेसर को पॉइंट टू एम एम बढ़ा सकते हैं उसकी थिकनेस को और फिर उसको माउंट कर सकते हैं। तो उससे जो आपका Backlash होगा वो कम हो जाएगा क्योंकि स्पेसर बढ़ाने से होता क्या है, आप खुद सोचिए जब बीच में आप स्पेसर की थिकनेस बढ़ा देंगे तो दोनों साइड को जो दोनों जो ये नट मैंने अलग अलग किए हुए हैं, दोनों एक दूसरे से दूर की तरफ़ को पुश होंगे। तो पुश होने से क्या होता है कि जो बॉलें होती हैं वो टेंशन में आती हैं, बॉलें प्रीलोडेड हो जाती हैं, जिसकी वजह से हमारा जो ball screw का Backlash है वो कम हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अभी स्पेसर लगा दिया है। स्पेसर हमने वही लगाए हैं अभी। मैं अभी सिम की मदद से जो भी गैप जितना भी यहाँ पे जनरेट हो रहा है उसको हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमने अभी की रख दी है जो कि दोनों नट को ज्वाइन करती है। की में मुझे एक और प्रॉब्लम मिला था, जो इसका स्क्रू था वो भी जो की को लॉक करने के लिए एक स्क्रू दे रखा है वो भी हमारा खराब हो गया था। तो उसकी वजह से भी क्या होगा कि अगर लॉक नहीं होगी तो वो भी वहाँ पे प्ले जनरेट हो सकता है। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हम फीलर गेज की मदद से यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि गैप कितना है। तो यहाँ पे जब गैप चेक किया तो वहाँ पे पॉइंट वन फाइव का जो फीलिंग फीलर गेज है वो आसानी से जा रहा है। तो वैसे तो यहाँ पे हम पॉइंट वन फाइव से लेके पॉइंट टू तक का सिम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, अगर आप ज़्यादा थिकनेस का यहाँ पे कुछ फीलर गेज या स्ट्रिप लगा देते हैं, सपोज पॉइंट टू या उससे ज़्यादा की स्ट्रिप आप लगा देते हैं, जितना कि आपको रिक्वायर्ड नहीं है उससे ज़्यादा लगा देते हैं, तो आपको क्या चांस है कि ball screw जाम होने के चांस हैं। तो आपको एक बार जब भी आप लगाएँ, जब भी आप इसमें सिम ऐड करें तो आप ये ज़रूर इंश्योर करें कि आपका ball screw या बॉल नट स्मूथली मूव हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो वो ज़रूरी है। और अगर आप स्पेसर नया बना रहे हैं तो आप उसको जितना भी सपोज आपने अभी एट का था फिर पॉइंट टू बढ़ा के बनाया एट पॉइंट टू, अगर वो स्मूथली घूम रहा है तो आप उसको थोड़ा सा और इंक्रीज कर सकते हैं और नया स्पेसर बना सकते हैं। अगर वो लूज है तो आ, आ, या फिर अगर वो टाइट है, सपोज वो अगर टाइट हो गया तो आप उसको रीग्राइंड करके थोड़ा बहुत ग्राइंड करके उसको प्री लोडिंग बॉल नट की कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी मैं सिम डालना स्टार्ट कर दिया है। मैं अलग अलग लोकेशन पे बराबर सिम डाल रहा हूँ। अभी यहाँ पे मैं 0.15 की सिम यूज़ कर रहा हूँ। तो यूज़ करने यूज़ करते वक्त एक चांस है अभी क्योंकि मैं सिम यूज़ कर रहा हूँ तो सिम यहाँ पे गिर सकती है। तो मैं क्या करूँगा, इसको अंदर डालने के बाद दोनों बॉल नट के बीच में डालने के बाद थोड़ा सा बेंड कर दूँगा ताकि इसके चांसेस जो गिरने के हैं वो कम हो जाएं और ये लूज़ ना हो। क्योंकि कहीं ना कहीं अगर कभी जब ball screw एक डायरेक्शन से दूसरे डायरेक्शन में चेंज करेगा, अगर यहाँ पे ज़्यादा प्ले रहेगा तो ये निकल सकती है, क्योंकि मैंने यहाँ पे एग्जैक्टली उसी साइज़ की सिम यूज़ की हुई है जो कि टाइट रहे अंदर, तो इसके गिरने के चांस बहुत कम है, मतलब ये गिरेगी नहीं। तो अभी इस तरीके से आप देख सकते हैं जैसे कि हम कर रहे हैं, मैंने आ, सिम को पूरा अंदर आ, डाल लिया है। आप किसी भी टूल का मदद करके उसको आसानी से डाल सकते हैं, बट हैमर और उस चीज़ का यूज़ ना करें जिससे कि बॉल नट पे डेंट आ जाए। तो आराम आराम से आप इस तरीके से जो भी आपने शिम इंसर्ट करनी है वो डाल सकते हैं डिफरेंट लोकेशन पे। आपको ये ध्यान रखना है कि चार लोकेशन पर आप डाल सकते हैं, 90 90 डिग्री पे या फिर 180 डिग्री पे दो यहाँ पे सिम आप यूज़ कर सकते हैं। तो तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी हम इसको फाइनली जो की का स्क्रू है वो लगाने जा रहे हैं। तो जो ओल्ड स्क्रू था हमारा वो बिल्कुल ख़राब हो गया था, जो उसके थ्रेडेड थे वो बिल्कुल ख़राब हो चुके थे, जिसकी वजह से ये की प्रॉपरली टाइट नहीं थी। तो यहाँ पे मैं की के माउंटिंग होल को मैच कर रहा हूँ, जो कि बॉल नट पे एक जहाँ पे थ्रेडेड होल है, तो वहाँ से मैं मैच कर रहा हूँ। मैच करने के बाद यहाँ पे हम स्क्रू को टाइट कर देंगे। तो देखिए मैंने जब ओल्ड स्क्रू में लगा के दिखा रहा हूँ आपको, जब स्क्रू लगाया था तो वहाँ पे क्या हुआ था, हमारा जो थ्रेड थे वो फ्री थे। आप देख सकते हैं मैं इसको रोटेट कर रहा हूँ बट ये टाइट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्रेड जो है बिल्कुल वॉर्न आउट हो चुके थे इसके। तो अभी मैं नया काउंटर शैंक बोल्ट यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे स्क्रू हम यूज़ कर रहे हैं प्लस वाला। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको टाइट कर सकते हैं। अभी मैं इसको जब प्रॉपरली टाइट करना होगा तो प्लस वाले स्क्रू ड्राइवर से ही हम इसको प्रॉपरली टाइट टॉर्किंग करेंगे ताकि इसका जो ऊपर का हेड है वो स्लिप ना हो। तो प्रॉपरली टाइट करने के बाद हम यहाँ पे इसको बॉल नट को फिट करने की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे हमने प्रॉपरली टाइट कर लिया है। यहाँ पे अभी हम हिला के देख रहे हैं तो जो पहले हमें जो मोमेंट लग रहा था, जो Backlash जनरेट हो रहा था, दोनों नट के बीच में जो रोटेशन था वो प्ले अभी ख़त्म हो चुका है। और यहाँ पे ball screw का जो मूवमेंट है या बॉल नट का मूवमेंट है वो भी स्मूथ है, वो भी ज़्यादा हार्ड नहीं है। अगर आपका हार्ड यहाँ पे हो रहा है मूवमेंट तो इसका मतलब प्रीलोडिंग ज़्यादा हो गई है। तो आप अकॉर्डिंगली स्पेसर को जो थिकनेस है उसको कम कर सकते हैं या जो भी आपने शिम डाला है उसकी थिकनेस को कम वहाँ पे कर सकते हैं। तो इस तरीके से फाइनल होने के बाद आप ball screw घुमा के या बॉल नट को घुमा के आप इसको माउंट कर लीजिए। और माउंट करने के बाद Backlash चेक करिए। और जब मैंने आज इसको ये शिम डाल के हमने एडजस्ट किया था तो जहाँ जो Backlash पहले पॉइंट टू एम एम का था वो आफ्टर डूइंग this वो हो गया 25 माइक्रॉन। दोस्तों इसको हम और ज़्यादा फाइन एडजस्टमेंट कर सकते हैं with the help of adjusting spacer जो थिकनेस है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये video आपको पसंद आई हो। दोस्तों अगर अच्छी लगी हो video तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे कुछ नए टेक्निकल video के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।